Hello friends, good morning and स्वागत है आपका pkm special classes में। फ्रेंड्स, जैसा कि जानते हैं सहायक boring technician के लिए हम लोग ट्रेड पढ़ रहे हैं और ट्रेड जो कि 60 नंबर का आने वाला है और ट्रेड चैप्टर से हम लोगों ने पाँच चैप्टर जो है क्लियर कर लिया है, ठीक है। आज यहाँ पे हम छठवां चैप्टर पढ़ने वाले हैं, रोटेशनरी यानी मोशन, ठीक है, यानी घूर्णन गति पढ़ने वाले हैं, यानी चक्रीय गति पढ़ने वाले हैं, यानी जिसको कहते हैं साइक्लिक मोशन भी कहा जाता है, इसको पढ़ने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दें, हमारी वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर और ऑथेंटिक अपडेट्स मिलती रहे, ठीक है। फ्रेंड्स फ्रेंड्स आपको बता दें, आप वीडियो को देख लेते हैं लेकिन वीडियो को शेयर नहीं करते हैं, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि लोगों के पास पहुँच पाए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं रोटेशन जो होता है, यानी जो घूर्णन गति होती है, चक्रीय गति क्या होती है। जैसा कि आप जानते हैं पृथ्वी का जो होता है दो पोल होते हैं, एक होता है नॉर्थ पोल और दूसरा होता है साउथ पोल, ठीक है। जैसे यहाँ पे पृथ्वी हो गई, ये हो गया नॉर्थ पोल और दूसरा हो गया यहाँ पे साउथ पोल, ये हो गया ईस्ट, यहाँ पे हो गया वेस्ट, ठीक है। दो पोल हो गए नॉर्थ और साउथ, राइट। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि जो घूर्णन गति क्या होती है। जब कोई पिंड जो है किसी अक्ष के परितः घूमता है तो ऐसी गति को क्या कहते हैं, घूर्णन गति कहते हैं। सपोज that जैसे फैन हो गया आपका, फैन एक जगह स्थिर रहता है, ठीक है, एक पोल पे, और उसके बाद यहाँ से क्या करता है, सर्कुलर करता है, ठीक है, मोशन करता है, गति करता है, तो इसे क्या कहते हैं, घूर्णन गति कहते हैं। फिर से एक बार देख लेते हैं, यानी जब कोई पिंड जो है किसी अक्ष के परितः घूमता है तो ऐसी गति को क्या कहते हैं, घूर्णन गति कहते हैं। लाइक है जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर देखा जाए तो पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना जो है क्या है, एक घूर्णन गति का उदाहरण है। घूमते हुए लट्टू की गति, चलते हुए पंखे की गति, ये सब क्या है, घूर्णन गति के उदाहरण है, यानी जिसको कहते हैं रोटेशनल मोशन कहते हैं, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ देख लेते हैं जो वृत्तीय गति होती है, वृत्तीय गति क्या होती है, जो है जिसको कहते हैं circular motion कहते हैं। जब कोई वस्तु जो होती है किसी वृत्ताकार मार्ग पर गति करती है तो उसे क्या कहते हैं, वृत्तीय गति कहा जाता है। सपोज that ये एक पॉइंट है, ठीक है, एक पॉइंट है, पॉइंट से यहाँ पे क्या करी, एक सर्कुलर कर रही है, ठीक है, इसके परितः क्या कर रही है, सर्कुल, सर्कुलर कर रही है, तो यह क्या कहलाएगी, वृत्तीय गति कहलाती है। यानी जब कोई वस्तु जो है वृत्ताकार मार्ग पर गति करती है तो उसे क्या कहते हैं, वृत्तीय गति कहते हैं। एक समान वृत्तीय गति क्या होती है फ्रेंड्स, आपका यहाँ से एक, एक भी पॉइंट नहीं छूटेगा, ठीक है। बस आप वीडियो के एंड तक बने रहें, आपका यहाँ पे पूरी तरह से कवर हो जाएगा चैप्टर, ठीक है। पहले हम यहाँ पे थियरी बेसिस कवर करेंगे, उसके बाद लास्ट में हम कुछ एमसीक्यू फार्मूले में क्वेश्चन भी इंक्लूड किया है हमने, और क्योंकि वह प्रीवियस एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो वीडियो के एंड तक बने रहें, यह वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। और आपका यहाँ से एक से दो नंबर जो है हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा सहायक boring technician में, और यहाँ से एक से दो नंबर आपका कन्फर्म हो जाएगा। बात करें यहाँ पे पीडीएफ लेने की, ठीक है, तो आपको बता दें कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने व्हाट्सएप और उसके बाद Telegram group का लिंक दे दिया है, वहां से आप इजीली जो है ज्वाइन हो सकते हैं और उसके बाद वहां से वहां पर पीडीएफ जो है सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है।
अब यहाँ देख लेते हैं एक समान वृत्तीय गति, जिसको कहते हैं यूनिफॉर्म circular motion कहा जाता है। यानी जब कोई वस्तु जो है एक निश्चित बिंदु को केंद्र मानकर, ठीक है, उसके चारों ओर वृत्तीय पथ पर एक समान चाल से यानी कांस्टेंट स्पीड से गति करती है तो उसकी गति क्या कहलाती है? एक समान वृत्तीय गति कहलाती है, यानी जिसको कहते हैं यूनिफॉर्म circular motion कहा जाता है, राइट। अब यहाँ से जो होता है इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को देख सक, देख लेते हैं जो कि बार बार पूछे जाते हैं और यहाँ से आपका एक सिंगल पॉइंट भी नहीं छूटेगा। तब पहला पॉइंट है कि पृथ्वी पर वायुमंडल रुका हुआ है किसके द्वारा? पृथ्वी पर वायुमंडल रुका हुआ है गुरुत्वाकर्षण के द्वारा रुका हुआ। किसके द्वारा? गुरुत्वाकर्षण के द्वारा। नेक्स्ट पॉइंट है कि पृथ्वी वायुमंडल को रोके हुए है क्योंकि, देखिए पृथ्वी जो है वायुमंडल को रोके हुए है, ऐसा क्यों? क्योंकि पलायन वेग जो होता है अणुओं के माध्य चाल से अधिक होता है। क्योंकि पलायन वेग जो होता है अणुओं के माध्य चाल से अधिक होता है, इसी के वजह से पृथ्वी जो होती है वायुमंडल को रोके हुए है। नेक्स्ट पॉइंट है कि पृथ्वी के कृत्रिम उपग्रह में बैठे हुए व्यक्तियों का भार कैसा होता है? यदि कोई व्यक्ति जो है कृत्रिम उपग्रह में बैठा हुआ है तो उसका भार कैसा महसूस होगा? वह शून्य हो जाएगा। यानी पृथ्वी के कृत्रिम उपग्रह में बैठे हुए व्यक्तियों का भार कैसा होता है? शून्य होता है, जीरो होता है, राइट। फ्रेंड्स आपका कम से कम टाइम में यहाँ पे हम कवर कराएंगे, ठीक है। पूरे सिलेबस को हमने कम, कंप्लीट कराने का यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी लिया है और पूरा सिलेबस जो है आपका कंप्लीट कराया जाएगा, ठीक है, बिल्कुल free of cost. Next next point है कि एक ग्रह का जो पलायन वेग यानी जिसको वीई कहा जाता है, यदि उसके द्रव्यमान एवं त्रिज्या को क्रमशः चार गुना और दो गुना कर दिया जाए तो इस ग्रह का नया पलायन वेग क्या होगा? तो नया पलायन वेग जो होता है रूट टू वी होता है। क्या होता है? रूट टू वी ई होता है। अगला पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट है कि लोलक गति पर आधारित एक घड़ी पी, मान लीजिए लोलक गति पर आधारित एक घड़ी पी है और कमान दोलन पर आधारित एक घड़ी एस है, यानी दो घड़ी हैं, एक पी है और दूसरी एस है। दोनों घड़ियां जो हैं पृथ्वी पर समान गति से चलती हैं। मान के चलिए यहाँ पृथ्वी पर दोनों घड़ी जो है समान गति से चलती हैं, चाहे पी हो या एस हो, दोनों समान गति से चलती हैं, ठीक है। पृथ्वी के समान घनत्व, लेकिन पृथ्वी का जो समान घनत्व है लेकिन दोगुनी त्रिज्या वाले एक ग्रह पर क्या होगा? यस जो है पी से तेज चलने लगेगी, यानी यस जो है पी से फास्ट चलने लगेगी। यानी लोलक गति पर आधारित एक घड़ी है पी है और कमान, कमान लोलक पर आधारित एक घड़ी यस है। दोनों घड़ियां जो है पृथ्वी पर समान गति से चलती हैं, पृथ्वी के समान घनत्व लेकिन दोगुना त्रिज्या वाले एक ग्रह पर यह क्या होगी? यस वाली घड़ी जो है फास्ट चलेगी, किससे? पी वाली से। अब अगला पॉइंट है यहाँ पे कि जब कोई वस्तु जो है ऊपर से गिराई जाती है, मान के चलिए अगर कोई वस्तु है यहाँ ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार क्या होगा? भार जो होता है अपरिवर्तित रहेगा, भार जो होता है अपरिवर्तित रहेगा।
और सेम इसी का अपोजिट होता है। मान के चलिए अगर कोई पत्थर का टुकड़ा है, ठीक है, अगर यहाँ दो किलोग्राम का है, अगर इसको चंद्रमा पर ले जाएंगे तो इसके द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं होगा, इसके द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन भार इसका क्या होगा, भार घट जाएगा, ठीक है। तो इस, इस पॉइंट को जरूर याद रखिए। अगला पॉइंट है कि निर्वात में, यानी जहाँ पर वायु ना हो, निर्वात किसे कहते हैं, जहाँ पर वायु नहीं होती है, तो लकड़ी, लोहे व मोम के समान आकार के टुकड़े को समान ऊंचाई से पृथ्वी पर गिराया जाता है। कौन सा टुकड़ा सबसे पहले पृथ्वी की सतह पर पहुंचेगा? देखिए, अगर आप निर्वात में किसी चीज़ को गिराते हैं जहाँ पर वायु नहीं हो, चाहे पत्थर हो, चाहे कागज़ हो, चाहे लकड़ी हो, चाहे कुछ भी हो, वह पृथ्वी पर एक समान सतह पर ही गिरेंगी, यानी लकड़ी, मोम, लोहा सभी साथ साथ पहुंचेंगे, ठीक है। उसमें कोई अंतर नहीं आएगा कि लकड़ी पहले आ जाएगी, मोम बाद में आएगा, लोहा पहले आ जाएगा, ये सब बाद में, ऐसा कोई नहीं है, ठीक है। यदि निर्वात में कोई चीज़ गिराई जाती है तो सभी समान समय में पहुंचती हैं पृथ्वी पर। अगला पॉइंट है कि हवा में, हवा में लोहे और लकड़ी की समान भार की गेंद को समान ऊंचाई से गिराने पर, हवा में लोहे और लकड़ी की समान भार की गेंद को समान ऊंचाई से गिराने पर क्या होगा, लकड़ी की गेंद बाद में गिरेगी, जबकि जो है लोहा जो है पहले गिर जाएगा, ठीक है। यहाँ पे निर्वात की कंडीशन नहीं है, यहाँ पे वायु की कंडीशन है, इसी की वजह से। अगला पॉइंट है कि भारहीनता होती है। भारहीनता कब होती है? गुरुत्वाकर्षण की शून्य स्थिति में भारहीनता होती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल जो है अचानक लुप्त हो जाता है तो कौन सा परिणामी सही होगा? यदि पृथ्वी, यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल जो है अचानक लुप्त हो जाता है तो वस्तु का भार शून्य हो जाएगा, परंतु द्रव्यमान वही रहेगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि विनाशकारी भूकंप के गुरुत्व के कारण त्वरण कैसा होगा? तो यह क्या होगा, 980 सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर होगा। अगला पॉइंट है कि पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा कर रही कृत्रिम, कृत्रिम उपग्रह, यानी जिसको कहते हैं आर्टिफिशियल सैटेलाइट, इसलिए पृथ्वी पर नीचे नहीं गिरता है क्योंकि पृथ्वी का आकर्षण जो होता है उसकी गति के लिए आवश्यक त्वरण प्रदान करता है। यानी पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा कर रहा कृत्रिम जो उपग्रह होता है, आर्टिफिशियल सैटेलाइट होता है, वह पृथ्वी पर नीचे नहीं गिरता है क्योंकि पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण होता है उसकी गति के लिए आवश्यक त्वरण प्रदान करता है। अगला पॉइंट है कि गुरुत्वाकर्षण के सर्वाधिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन जो है न्यूटन ने किया था। तो right answer will be option number A हो जाएगा, मतलब न्यूटन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ेगा? जब जो है लिफ्ट जो है त्वरित गति से ऊपर की ओर जाती है तो व्यक्ति को अपना जो है भार जो है अधिक महसूस होता है।
नेक्स्ट पॉइंट है कि लोलक की कला विधि क्या होती है। लोलक की कला विधि जो होती है लोलक की लंबाई पर निर्भर करती है। अगला पॉइंट है कि लोलक घड़ियाँ जो है गर्मियों में सुस्त हो जाती हैं, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि लोलक की लंबाई जो है बढ़ जाती है, इसकी वजह से लोलक घड़ियाँ जो है गर्मियों में सुस्त हो जाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि एक लड़की जो है झूले पर बैठी स्थिति में झूला झूल रही है, उस लड़की के खड़े हो जाने पर आवर्तकाल क्या होगा? यदि कोई लड़की जो है झूले पर बैठी स्थिति में झूला झूल रही है, उस समय लड़की के खड़े हो जाने पर आवर्तकाल जो है घट जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि पेंडुलम की घड़ी जो है तीव्र गति से चल सकती है, यानी पेंडुलम की घड़ी जो है तीव्र गति से कब चल सकती है? जब वह शीतकाल में हो। जब वह शीतकाल में होगी यानी ठंड में, वह जो है पेंडुलम की घड़ी जो है तीव्र गति से चलेगी। अगला पॉइंट है कि पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है? तो पृथ्वी का पलायन वेग जो होता है 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है, यानी यदि इस वेग से किसी वस्तु को अगर फेंक दिया जाए ऊपर तो वह पृथ्वी पर कभी नहीं लौटेगी। पलायन वेग यही होता है, यानी पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है? 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है। अगला पॉइंट है, अगर किसी वस्तु को 8 किलोमीटर पर सेकंड के वेग से अंतरिक्ष में फेंक दिया जाए तो क्या होगा? यदि किसी वस्तु को 8 किलोमीटर पर सेकंड के वेग से पृथ्वी पर फेंक दिया जाए तो क्या होगा? वह वापस पृथ्वी पर आ जाएगी। लेकिन यही वेग यदि 11.2 किलोमीटर पर सेकंड के वेग से फेंका जाए तो वापस नहीं आ जाएगी, नहीं आएगी। अगला पॉइंट है कि चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होने का क्या कारण है? चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होने का कारण मेन क्या है कि इस पर गैस अणुओं का जो पलायन वेग होता है उनके वर्ग माध्य मूल वेग से कम होता है, इसी की वजह से चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होता है। अगला पॉइंट है कि गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत को किसने दिया? तो गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत को न्यूटन ने दिया था। नेक्स्ट पॉइंट है कि न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार, न्यूटन गति के तीसरे नियम के अनुसार जो होती है प्रत्येक क्रिया जो है विपरीत प्रतिक्रिया करती है। अगला पॉइंट है कि यदि गतिशील बस जो है एकाएक ब्रेक लगाने से बस सवारी पीछे की ओर झुक जाती है, ऐसा किस नियम के कारण होता है? तो यह ऐसा न्यूटन के पहले नियम से होता है, क्योंकि जड़त्व के कारण होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, किसी वस्तु के स्थिर अथवा सरल रेखा में समरूप गति से गतिशील अवस्था में परिवर्तन के गुण को क्या कहते हैं? यानी किसी वस्तु के स्थिर अथवा सरल रेखा में समरूप गति से गतिशील अवस्था में परिवर्तन के कारण के गुण को क्या कहा जाता है? जड़त्व कहा जाता है। नेक्स्ट है, जी का मान क्या होता है? तो जी का मान जो होता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, यानी त्वरण होता है।
अगला पॉइंट है कि जी का मान जो होता है विषुवत रेखा पर होता है, तो जी का मान जो होता है विषुवत रेखा पर न्यूनतम होता है, ठीक है। जी का मान विषुवत रेखा पर न्यूनतम होता है, लेकिन ध्रुवों पर क्या होता है, ध्रुवों पर अधिकतम होता है। यानी मैक्सिमम कहाँ होता है, ध्रुवों पर, और उसका न्यूनतम कहाँ होता है, विषुवत रेखा पर होता है। अगला पॉइंट है कि पृथ्वी की सतह से ऊपर या नीचे की ओर जाने पर जी का मान क्या होता है। तो पृथ्वी की सतह से चाहे आप ऊपर जाएंगे या चाहे नीचे आएंगे, ठीक है, दोनों अवस्था में ही जी का मान क्या होता है, घटता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ाने पर जी का मान क्या हो जाता है। यदि पृथ्वी की घूर्णन गति को आप बढ़ा देंगे तो उसके बाद जी का मान जो है कम हो जाएगा, यानी गुरुत्वीय गुरुत्वीय त्वरण का मान जो है कम हो जाएगा। अगला पॉइंट है कि पृथ्वी की घूर्णन गति घटने पर जी का मान क्या होता है। यदि पृथ्वी की घूर्णन गति घटा देंगे तो जी का मान बढ़ जाएगा, यानी यदि गति को घटा देंगे तो जी का मान बढ़ जाएगा, यदि बढ़ा देंगे घूर्णन गति तो जी का मान कम हो जाएगा। अगला पॉइंट है कि पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान कितना होता है। तो पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान जो होता है 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है। कितना होता है, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होता है। यानी इस इस वेग से यदि किसी वस्तु को अगर आसमान में फेंक दिया जाए तो वापस पृथ्वी पर नहीं आएगी, यानी एक सेकंड में 11.2 किलोमीटर अगर फेंक दिया जाए। सभी के लिए पलायन वेग अलग अलग होता है। लाइक है यहाँ पे जैसे पृथ्वी का हो गया, चंद्रमा का हो गया, सूर्य का हो गया, तो वन बाई वन करके यहाँ देख लेते हैं। तो सबसे पहले पृथ्वी का क्या होता है, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड। सूर्य के लिए क्या होता है, 42 किलोमीटर पर सेकंड। चंद्रमा के लिए क्या होता है, 2.37 किलोमीटर पर सेकंड होता है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा रिपीट हुआ क्वेश्चन यहाँ पृथ्वी का ही बार बार पूछता है, इसलिए पृथ्वी वाला आप याद रखिए। नेक्स्ट है, जब लिफ्ट ऊपर की ओर जाती है तो आदमी का आभास जो है वास्तविक भार से कैसा महसूस होता है। तो उसका त्वरण जो है ऊपर की ओर होता है, यानी वो उसको क्या महसूस होता है, वह अपने भार को अधिक महसूस करता है। अगला क्वेश्चन है कि गुरुत्वाकर्षण की खोज किसने की थी। तो गुरुत्वाकर्षण की खोज जो है न्यूटन ने की थी। नेक्स्ट पॉइंट है, चंद्रमा को अपने अक्ष के सापेक्ष एक पूरा चक्कर लगाने में कितना समय लगता है। यानी चंद्रमा जो है एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है, तो करीब 28 दिन का टाइम लेता है, ठीक है। कितने दिन का, करीब 28 दिन का टाइम लेता है एक चक्कर पूरा लगाने में। नेक्स्ट पॉइंट है कि जिस कारण पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर घूमती है उसका मेन मेजर रीजन क्या है। तो जिस कारण पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर घूमती है उसका कारण क्या है, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण घूमती है। किसके कारण, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण जो है घूमती है। अगला पॉइंट है कि पृथ्वी पर वायुमंडल दबाव का कारण क्या है। पृथ्वी पर वायुमंडलीय दबाव का कारण क्या है, गुरुत्वाकर्षण बल। तो पृथ्वी पर वायुमंडलीय दबाव का कारण क्या है, गुरुत्वाकर्षण बल है। अगला पॉइंट है कि जब कोई वस्तु जो है ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार क्या होगा। जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार जो है शून्य हो जाएगा।
नेक्स्ट पॉइंट है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, किसी वस्तु का भार अधिकतम कब होता है? तो किसी वस्तु का भार अधिकतम होता है जब वह निर्वात कंडीशन में रहता है, यानी जब कोई वस्तु निर्वात में है जहाँ पर वायु नहीं होती है तो वह कैसी होती है, वहाँ वस्तु का भार जो होता है अधिकतम हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि पृथ्वी के उपग्रह का कक्षीय वेग किस पर निर्भर करता है? तो पृथ्वी के उपग्रह का कक्षीय वेग जो होता है यानी कक्षा की त्रिज्या पर निर्भर करता है, ठीक है, यानी कक्षा की त्रिज्या पर निर्भर करता है। अगला पॉइंट है कि दो गेंद जिनका भार जो है डिफरेंट टाइप का है, एक चोटी से गिराई जाती है तब दोनों एक साथ पहुंचेंगे, ठीक है। ये दो गेंदें हैं जिनका भार अलग अलग है, एक चोटी से गिराई जाती हैं तो उन, वो पृथ्वी पर कैसे पहुंचेंगी, एक समान स्थिति में पहुंचेंगी। अगला क्वेश्चन है कि किसी पिंड यानी किसी घड़ी की सेकंड की सुई की कोणीय चाल क्या होती है? किसी घड़ी की सेकंड की सुई की कोणीय चाल जो होती है pi by thirty radian per second होती है। नेक्स्ट पॉइंट है कि एक कण जो है केंद्रीय आकर्षण बल के कारण, एक कण जो है केंद्रीय आकर्षण बल के कारण जो है पृथ्वी पर घूम रहा है, कण की कण पर कार्यरत बल दूरी आर है के व्युत्क्रमानुपाती है, तो इसके बीच चाल क्या होगी? चाल जो किस पर निर्भर करती है? चाल जो है आर पर निर्भर नहीं करती है, ठीक है, चाल जो है आर पर निर्भर नहीं करती है। अगला क्वेश्चन है कि द्रव से भरे एक बर्तन, मान के चलिए द्रव से कोई एक बर्तन भरा हुआ है, यानी द्रव से भरे एक बर्तन को आर त्रिज्या के ऊर्ध्वाधर वृत्त के वृत्त में किस न्यूनतम वेग से घुमाया जाए कि उसमें पानी ना गिरे, ठीक है। तो रूट जी आर से, यदि रूट जी आर से घुमाया जाएगा तो बाल्टी का पानी जो है बाहर नहीं गिरेगा। अगला पॉइंट है कि जब कोई पिंड जो है किसी नियत बिंदु के परितः एक तल में घूम रहा हो तो कोणीय संवेग की दिशा क्या होगी? जब कोई पिंड जो है किसी नियत बिंदु के परितः एक तल में घूम रहा है तो कोणीय संवेग की दिशा घूर्णन तल के लंबवत होगी। अगला पॉइंट है कि एक पहिए का व्यास जो है एक मीटर है, जब वह प्रति सेकंड जो है थर्टी चक्कर लगाता है तब परिधि बिंदु की रेखीय चाल क्या होगी? तो परिधि बिंदु की रेखीय चाल जो है तीस पाई होगी। कितनी होगी? तीस पाई मीटर पर सेकंड। अगला पॉइंट है कि एक पहिए का कोणीय वेग जो है दो रेडियन पर सेकंड है, यदि पाँच सेकंड में पहिए द्वारा लगाए गए चक्करों की संख्या ज्ञात करें तो कितनी आएगी? फाइव बाई पाई आ जाएगी। कितनी आएगी? Five by pi. Next and last point है आज का कि यदि यम द्रव्यमान का एक कण जो है, यदि यम द्रव्यमान का एक कण जो है नियत चाल से एक वृत्ताकार पथ पर चल रहा है जिसकी त्रिज्या आर है और एफ बल के अधीन घूम रहा है तो कण का, कण की चाल क्या होगी? तो कण की चाल जो होगी root F R upon M हो जाएगी।
तो फ्रेंड्स यहाँ से चक्रीय गति जिसको कहते हैं साइक्लिक मोशन, यहाँ से जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बन सकते थे और उसके बाद यहाँ पे जो इसका डेफिनेशन था उसको हमने कवर किया। अब इसके बाद यहाँ से जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड वीडियो हेल्पफुल लग रही तो वीडियो के बार जरूर लाइक कर दें। यहाँ पे हमने लिया है जो प्रीवियस एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको यहाँ पे हमने लिया है, ठीक है। इसका पीडीएफ जो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ पे टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, ठीक है, वहाँ से आप ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे इसको सेंड कर दिया जाएगा। तो आज का पहला क्वेश्चन है कि सड़क की ढाल किस पर निर्भर करती है। जो सड़क की ढाल होती है वह किस पर निर्भर करती है? तो सड़क की जो ढाल होती है, मान लीजिए स्लोप होता है सड़क का, वह किस पर निर्भर करता है? उसके द्रव्यमान पर निर्भर करता है। तो यहाँ पे क्या रहेगा? द्रव्यमान। तो ये सड़क की चाल किस पर निर्भर करती है? द्रव्यमान पर। नेक्स्ट है, डोरी के एक छोर में बंधा धातु एक गेंद डी त्रिज्या के ऊर्ध्वाधर जो है वृत्त में घुमाया जाता है। डोरी को मात्र तना हुआ रहने के लिए उच्चतम बिंदु का न्यूनतम वेग कितना होना चाहिए? तो न्यूनतम वेग जो है रूट जी डी होना चाहिए। क्या होना चाहिए? Root G D. तो right answer will be option number D हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जब दूध को मथा जाता है यानी चर्न किया जाता है तो क्रीम इससे अलग हो जाती है, इसका मेन कारण क्या है, यह किसके कारण होता है? तो यह जो है अपकेंद्र बल के कारण होता है, ठीक है। तो right answer will be option number B. अगला क्वेश्चन है कि एक कण आर त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर घूमता है, परिक्रमण के आधे आवर्तकाल में कण का विस्थापन कितना होगा? तो इसका विस्थापन जो होगा टू are होगा। कितना होगा? टू are होगा। तो right answer will be option number B. अगला क्वेश्चन है, एक समान वृत्तीय गति में, एक समान वृत्तीय गति में किसके लिए क्या अचर रहेगा? तो चाल अचर और वेग जो होती है चर होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको जरूर पेन डाउन करिए, ठीक है, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन जो है बार बार रिपीट होता है। तो एक समान वृत्तीय गति में जो चाल होती है वह अचर रहती है, लेकिन जो वेग होता है वह चर रहता है। अगला पॉइंट है कि यदि आर त्रिज्या वाले वृत्ताकार पथ पर चलने वाली किसी वस्तु का रेखीय वेग v है और कोणीय वेग ओमेगा है तो उसके लिए संबंध क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा v is equal to R omega हो जाएगा, यानी right answer will be option number A. Next question है कि एक ऐसी गति जिसमें चाल स्थिर हो परंतु वेग लगातार बदल रहा हो तो उसे क्या कहते हैं? एक ऐसी गति जिसमें चाल स्थिर हो परंतु वेग लगातार बदल रहा हो तो उसे क्या कहते हैं? उसे जो है एक समान वृत्तीय गति कहते हैं। Right answer will be option number B.
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ऐसी गति जिसमें गतिज ऊर्जा स्थिर हो परंतु वेग जो है लगातार बदल रहा हो तो उसे क्या कहते हैं? उसे जो है एक समान वृत्तीय गति कहते हैं, ठीक है। यानी एक ऐसी गति जिसमें गतिज ऊर्जा स्थिर हो परंतु वेग लगातार बदल रहा हो तो उसे क्या कहते हैं? एक समान वृत्तीय गति कहते हैं। तो फ्रेंड्स यह था आज का चक्रीय गति, यानी हमारा नेक्स्ट चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। तो फ्रेंड्स यहाँ से जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बन सकते थे और जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए थे प्रश्न, उसको यहाँ पे हमने शामिल किया, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका वीडियो का यानी पीडीएफ का लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहाँ से आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।